नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत संक्रमण के मामले में चौथे स्थान पर पहुंचा। यूके स्पेन को पीछे छोड़कर भारत संक्रमण के मामले में चौथे नंबर पर पहुंच गया है। संक्रमण में भारत से आगे सिर्फ तीन देश अमेरिका, ब्राजील और रूस हैं। अमेरिका में संक्रमितों का आंकड़ा बीस लाख सत्तर हज़ार नौ सौ इकसठ है, तो वहीं ब्राजील में सात लाख पचहत्तर हज़ार पाँच सौ इक्यासी है और रूस में पाँच लाख दो हज़ार चार सौ छत्तीस मामले हैं। पिछले 24 घंटा की बात करें तो भारत में सबसे ज़्यादा मामले सामने आए हैं। एक दिन में रूस में आठ हज़ार सात सौ उनासी नए मामले आए हैं, तो ब्राज़ील में सबसे कम मात्र तीन सौ संतानवे नए मामले मिले हैं। अमेरिका में पिछले 24 घंटा में पैंतालीस सौ साठ नए मामले आए हैं, जबकि भारत की बात करें तो संक्रमण में निन्यानवे सौ छियानवे नए मामले सामने आए हैं। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार 48 घंटे में झारखंड के 24 जिलों में बारिश शुरू हो जाएगी। मौसम केंद्र के निदेशक डॉक्टर एस डी कोटाल ने बताया कि पूर्वोत्तर के राज्यों के अलावा छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में मानसून प्रवेश कर चुका है। ऐसे में 48 घंटा के भीतर झारखंड में भी मानसून दस्तक देगा। श्री कोटाल ने बताया कि 12 जून से 18 जून तक झारखंड के उत्तरी, पूर्वी और दक्षिणी भागों में भारी बारिश होने की भी संकेत मिल रहे हैं। उधर बीते दिन पाकुड़ में हुए वज्रपात से दो अलग अलग घटनाओं में पाँच लोगों की मौत हो गई, जबकि दो लोग घायल हुए हैं। सरकारी स्कूल ले रहे हैं नामांकन शुल्क। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो निजी स्कूल में ट्यूशन फीस से तो अभिभावक को कोई राहत नहीं दिला सके, लेकिन उन्होंने सरकारी माध्यमिक विद्यालयों में ही नामांकन शुल्क माफ कराने में कोई पहल नहीं की। मालूम हो कि एक जून से राज्य भर के विद्यालयों में नामांकन जारी है। ऐसे में अभिभावकों से अलग अलग मद में कुल मिलाकर अढ़ाई सौ से चार सौ रुपये तक नामांकन में लिए जा रहे हैं, जिसमें फॉर्म की फीस भी सम्मिलित है। झारखंड में आज अड़तालीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो सिमडेगा से बीस, पश्चिमी सिंहभूम दो, रांची से नौ, लातेहार पाँच, लोहरदगा एक, कोडरमा तीन, हजारीबाग दो, पूर्वी सिंहभूम पाँच, बोकारो से एक हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या पंद्रह सौ इक्यावन से बढ़कर पंद्रह सौ निन्यानवे हो गई, जबकि छः सौ तीस लोग स्वस्थ हुए और आठ की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या दो लाख अंठानवे हज़ार दो सौ तिरासी है, जबकि एक लाख छियालीस हज़ार नौ सौ बहत्तर लोग स्वस्थ हुए और पचासी सौ एक की मृत्यु हो गई। एक्टिव केस कहाँ कितना? रांची पैंतीस, बोकारो सात, चतरा अट्ठाईस, देवघर पाँच, धनबाद बासठ, दुमका जीरो, पूर्वी सिंहभूम एक सौ उनहत्तर, गढ़वा अट्ठाईस, गिरिडीह बीस, गोड्डा जीरो, गुमला साठ, हजारीबाग पैंतीस, जामताड़ा छब्बीस, खूंटी ग्यारह, कोडरमा छप्पन, लातेहार चौबीस, लोहरदगा उन्नीस, पाकुड़ चौबीस, पलामू दस, रामगढ़ सतासी, साहिबगंज दो, सरायकेला छब्बीस, सिमडेगा एक सौ चौरानवे, पश्चिमी सिंहभूम तैंतीस है।
पारा शिक्षकों ने शिक्षा मंत्री के बयान का किया स्वागत। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो द्वारा पारा शिक्षकों को अस्थायीकरण और वेतनमान दिए जाने के बयान पर पारा शिक्षकों ने स्वागत किया है। शिक्षा मंत्री के बयान का स्वागत करते हुए कहा कि कैबिनेट बैठक में सरकार पारा शिक्षकों का सपना साकार करेगी। ऐसे में पारा शिक्षक के अच्छे दिन आने वाले हैं। मालूम हो कि कैबिनेट प्रस्ताव पास होने के बाद पारा शिक्षकों को बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ का वेतनमान और उन्नीस सौ से चौबीस सौ का ग्रेड पे मिलेगा। इसमें पारा शिक्षकों को वेतन में मिल रहे मानदेय से नौ हज़ार रुपये तक अधिक राशि मिल सकेगी। बिजली व्यवस्था दुरुस्त करे सरकार, मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता श्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि राज्य में बिजली की व्यवस्था काफ़ी खराब है। ट्रांसमिशन के लिए केंद्र सरकार की विशेष पैकेज है। सरकार को टाइम ब्रांड और टास्क लेकर उसको पूरा करना होगा। श्री मरांडी ने कहा कि बिजली व्यवस्था सुधर गई तो इसका सकारात्मक प्रभाव कृषि से लेकर उद्योग पर पड़ेगा। हम अपना उत्पाद बढ़ा सकते हैं। झारखंड में बिजली की व्यवस्था सुधर गई तो निवेश भी सामने आएंगे। रांची सदर अस्पताल में ओपीडी की पर्ची ऑनलाइन बनेगी। रांची सदर अस्पताल में ऑनलाइन ओपीडी की पर्ची जारी करने की तैयारी की जा रही है। सदर अस्पताल प्रबंधन के अनुसार जून के अंतिम सप्ताह तक शुरू कर दी जाएगी। इस संकट में भीड़ कम करने व सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए इसकी शुरुआत की जा रही है। आपको बता दें कि ऑनलाइन पर्ची के लिए मरीज को सदर अस्पताल की वेबसाइट पर जाकर पर्ची कटाना होगा। इसके लिए वेबसाइट को जल्द ही अपग्रेड किया जाएगा। बस मालिकों ने टैक्स माफ करने के लिए सीएम से की मांग। बस ओनर्स एसोसिएशन का प्रतिनिधिमंडल मुख्यमंत्री Hemant Soren से झारखंड मंत्रालय में मिला और छह माह का टैक्स माफ करने और वाहन मालिक टैक्स दे चुके हैं, उनके वाहन टैक्स का समय विस्तार करने की मांग रखी। प्रतिनिधिमंडल ने बस परिचालन के लिए वाहन मालिकों को एसोसिएशन के साथ बात करने के भी आग्रह किया। तबलीगी जमात से जुड़ी ग्यारह विदेशी की जमानत खारिज। तबलीगी जमात के मरकज में सम्मिलित होने के लिए दुनिया के अलग अलग देशों से झारखंड आए ग्यारह विदेशी नागरिकों की जमानत याचिका गुरुवार को खारिज कर दी गई। पूर्वी सिंहभूम के घाटशिला स्थित कोर्ट के जिला एवं अपर सत्र न्यायाधीश रामबचन सिंह की अदालत में ग्यारह विदेशी नागरिकों को जमानत देने से इनकार कर दिया। मालूम हो कि इन सभी को राजधानी रांची के एक मस्जिद से गिरफ्तार किया गया था, जिन्हें चौदह दिन का क्वारंटीन पूरा करने के बाद जेल भेज दिया गया था। टाटा नगर स्टेशन में छींकने से महिला यात्री की टिकट रद्द। टाटा नगर स्टेशन में एक महिला यात्री को खांसना और छींकना महंगा पड़ गया, जब रेलवे ने उक्त महिला की यात्री का टिकट रद्द कर उसे टिकट के पैसे वापस कर दिए और आगे की यात्रा को रद्द कर दिया। आपको बता दें कि पटना निवासी एक महिला ने अपने दो बच्चों के साथ टाटा दानापुर एक्सप्रेस में सफ़र करने के लिए टाटा नगर स्टेशन गुरुवार की सुबह पहुंची थी।
शिकायत मिलने पर अधिकारियों ने जब महिला की जांच की तो शरीर का तापमान संतानवे डिग्री था और उन्हें खांसी जुकाम की शिकायत थी। गरीब बच्चों को पढ़ाई के लिए स्मार्टफोन उपलब्ध करवाए सरकार, मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि आज तकनीकी का जमाना है, हर क्षेत्र में इसका बढ़ चढ़ कर उपयोग किया जा रहा है, जो शिक्षा का क्षेत्र भी इससे अछूत नहीं है। सरकार ने ऑनलाइन पढ़ाई की व्यवस्था जारी की है, यह सराहनीय है। सरकार को गरीब बच्चों के लिए स्मार्टफोन की व्यवस्था करनी चाहिए, साथ ही डाटा कंपनियों से बात कर जरूरत भर न्यूनतम डाटा भी उपलब्ध कराना चाहिए। बीज वितरण को लेकर उपायुक्त के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग मंत्री। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख गुरुवार को बीज आवंटन को लेकर सभी आयुक्तों व जिला कृषि पदाधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग किए। उन्होंने खरीफ फसल के बीज विनिमय व वितरण की रणनीति पर चर्चा की, साथ ही यह भी तय किया कि बीज खरीदी में कोई बिचौलिया लाभ नहीं उठा सके। उन्होंने बताया कि ओलावृष्टि में फसलों की क्षति हुई है, समीक्षा की जाए तथा फसल क्षति की नुकसान की भरपाई जल्द हो सके। पीएम केयर फंड से झारखंड को मिले 8.67 करोड़ पर झामुमो नाराज। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने केंद्र सरकार पर झारखंड सरकार को 8.67 करोड़ रुपए पीएम केयर फंड से प्राप्त होने पर चुटकी ली है। झामुमो ने ट्वीट कर कहा है कि इतनी राशि मिलने का मतलब हर 3.74 लाख झारखंडी के लिए तकरीबन दो रुपये से कुछ ज़्यादा मिल सकेगा। झामुमो ने साफ किया कि इस मदद से भाजपा दिखा दिया कि वह झारखंडियों के लिए कितना सोचती है और कैसे सोच रखती है। रांची में बोले तेजस्वी यादव, मुझे गरीबों की चिंता। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के तिहत्तरवें जन्मदिन पर रांची आए बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार पर तीखा हमला बोलते हुए कहा कि नीतीश जिसके वोट पर राजा बने हैं उसी को गाली दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि बिहार की जनता राजनीतिक रूप से बेहद जागरूक है, वह सब देख रही है। सत्तालत को चुनाव की चिंता है, मगर मुझे गरीबों की चिंता है। नीतीश जी को बताना चाहिए कि वे पचासी दिनों में क्या कर रहे हैं, जनता के हित में क्या-क्या कदम उठाए हैं। लोहरदगा बालिका छात्रावास में चोरी। लोहरदगा शहरी क्षेत्र के कस्तूरबा बालिका महाविद्यालय छात्रावास का ताला तोड़कर अज्ञात चोरों ने हजारों रुपए मूल्य के सामान की चोरी कर ली। बताया जा रहा है कि लॉकडाउन की अवधि में छात्रावास बंद था और वहां पर फिलहाल कोई भी छात्रा नहीं रह रही थी। सूचना मिलने पर सदर थाना पुलिस मामले की जांच कर कार्रवाई में जुट गई है। उधर लोहरदगा के किस्को प्रखंड अंतर्गत क्वारंटाइन सेंटर में दो दिन पहले दो प्रवासी भाग गए थे, जिनमें से एक को पुलिस द्वारा पकड़ लिया गया है।
देवघर में टास्क फोर्स का गठन डीसी। देवघर उपायुक्त नैसी सहाय की अध्यक्षता में एसपी जिले के दोनों अनुमंडल पदाधिकारी, परिवहन पदाधिकारी और जिला खनन पदाधिकारी के साथ बैठक की गई। बैठक में डीसी ने बताया कि मानसून में नदियों से बालू उठाव पर रोक लगाई जाती है, जो 10 जून से लगाई गई और 15 अक्टूबर तक के लिए नदियों से खनन पर पूरी तरह से रोक रहेगी। बालू उठाव पर रोक के बाद टास्क फोर्स का गठन किया गया है, जिसमें बालू घाटों से तत्काल प्रभाव से बालू उठाव बंद कर दिया गया है। अब हर दिन आने वाले सैंपल की होगी जांच। झारखंड में सैंपल का बैकलॉग बढ़ता जा रहा था। बैकलॉग सैंपल की संख्या तेरह हज़ार छः सौ इकतीस हो गई थी, लेकिन सिर्फ सात दिनों में ही बैकलॉग को कम कर दिया गया। अब सरकार के पास जांच के लिए जितने सैंपल आएंगे रोजाना उतनी ही जांच होगी। आपको बता दें कि बैकलॉग सिर्फ सात दिन में ही कम हो गई है। चतरा उपायुक्त ने की लोगों से घरों में रहने की अपील। चतरा में नए मरीज मिलने के बाद चतरा उपायुक्त ने बताया कि जिन गांवों से संक्रमित मरीज मिले हैं उन गांवों को सैनिटाइज किया जा रहा है। गांव में पुलिस की तैनाती कर दी गई है और गांवों को कंटेनमेंट जोन घोषित कर दिया गया है। चतरा उपायुक्त ने जिले वासियों से कहा है कि उन्हें घबराने की जरूरत नहीं है, सभी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और बेवजह घरों से बाहर नहीं निकले। राज्य में पलायन रोकने के लिए नया मॉडल अपनाना होगा मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी का मानना है कि 10 लाख प्रवासियों को नौकरी देना बहुत बड़ी चुनौती है। ऐसे दावा करना मुंगेरी लाल के हसीन सपने जैसे हैं। खेती और मनरेगा इतनी बड़ी आबादी के लिए काफ़ी नहीं है। झारखंड की स्थिति पर गौर करेंगे तो यह आंकड़े खेतिहर नहीं हैं। लोगों के पास बहुत ज़मीन नहीं है, सभी मार्जिनल किसान हैं। मनरेगा में भी ज़्यादा संतोष नहीं है। प्रवासी मजदूरों के लिए भी मनरेगा के काम में शायद ही रुचि रहे। श्री मरांडी ने कहा कि प्रवासी की समस्या दूर करनी है तो क्षेत्र विशेष पर ध्यान देने की जरूरत है। पाकुड़ में बीडीओ पर ग्रामीणों ने किया हमला। पाकुड़ के पाकुड़िया में पुलिस टीम पर ग्रामीणों ने हमला कर दिया, जिसमें थानेदार सहित दो पुलिसकर्मी गंभीर रूप से घायल हो गए। एसपी ने बताया कि पाकुड़िया बीडीओ सड़क निर्माण को लेकर ग्रामीणों के साथ वार्ता कर रहे थे। इसी दौरान ग्रामीणों और बीडीओ के साथ विवाद हो गया, जिसके कारण बीडीओ ने थाना प्रभारी को बुलाया था, जो ग्रामीणों ने पिटाई कर दी। सिमडेगा में हाथी प्रभावित ग्रामीणों में राहत सामग्री का वितरण। झापा नेत्री आयरिस एका ने सिमडेगा के ठेठईटांड़ प्रखंड के राजाबासा पंचायत गांव पहुंचकर हाथी से प्रभावित क्षेत्रों का दौरा किया। आयरिन ने कहा कि क्षेत्र में हाथियों का आतंक सालों भर जारी रहता है। प्रभावित ग्रामीणों का समय पर मुआवजा नहीं मिलने से इनकी परेशानी बढ़ जाती है। हजारीबाग में उत्पाद विभाग ने पकड़ा विदेशी शराब। उत्पाद विभाग ने बिहार भेजे जाने वाले विदेशी शराब की एक खेप को जब्त किया है। उत्पाद विभाग की टीम ने गुप्त सूचना के आधार पर इसे पकड़ा। हालांकि शराब माफिया भागने में सफल रहे। आपको बता दें कि पकड़ा गया शराब 18 कार्टून था।
18 जून से सहिया घर घर भ्रमण कर सर्वे करेगी। संक्रमण को देखते हुए पूरे राज्य में एक साथ गहन जन स्वास्थ्य सर्वे सप्ताह अभियान चलाया जाएगा। इस अभियान में 40 वर्ष से अधिक आयु के लोगों की हेल्थ स्क्रीनिंग का सैंपल ली जाएगी। आपको बता दें कि 18 जून को जन जागरूकता अभियान एवं गहन जन स्वास्थ्य सर्वे का व्यापक प्रचार प्रसार होगा तथा 19 से 21 जून तक सहिया अपने गांव के प्रत्येक घर का भ्रमण सर्वे करेगी तथा 22 से 24 जून तक 40 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्ति की स्क्रीनिंग की जाएगी। आपकी आवाज़ कार्यक्रम के तहत अब इस चैनल पर ग्रामीणों की मुद्दा को उठाया जाएगा। यह कार्यक्रम 13 जून से शुरू होगा। आपकी आवाज़ कार्यक्रम में अपनी समस्या रखने के लिए आप व्हाट्सएप नंबर सत्तर तैंतीस जीरो छब्बीस आठ सौ बहत्तर पर पूरा पता के साथ अपनी समस्या भेज सकते हैं। प्रत्येक दिन 25 नंबर न्यूज पर 5 लोगों की समस्या को उठाया जाएगा। व्हाट्सएप ग्रुप जिला वाइज बनाया गया है, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप अपने जिला के अनुसार से ग्रुप में जुड़ सकते हैं। ग्रुप में सिर्फ अपनी समस्या ही भेजें, हेलो हाय न करें। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank you.